नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं करनाल के लॉयर चैम्बर से। मैं आपको बता दूं कि आने वाली 6 नवंबर को करनाल, हरियाणा, पंजाब और चंडीगढ़, यानी कि करनाल सहित पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ की जितनी भी बार एसोसिएशन हैं, यहाँ के चुनाव होने वाले हैं। इसी को लेकर bar council of Haryana and Punjab के जो सदस्य हैं, जो कि इलेक्शन कमेटी के भी मेंबर हैं, राज कुमार चौहान जी, जो पूर्व में प्रधान भी रह चुके हैं करनाल बार एसोसिएशन के, वो हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं। उनसे जानते हैं कि क्या कुछ तैयारियां। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है IBN24 पर। इलेक्शन हो रहे हैं सर, पहले अप्रैल में इलेक्शन हुआ करते थे, अब जो चुनाव है वो नवंबर में हो रहे हैं, क्या कुछ बताना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। ऐसा है जो, जो हमारे इलेक्शन है वो first Friday of every April होते थे, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से जो कोविड के जो जो महामारी चल रही है इसकी वजह से इलेक्शन नहीं हो पाए और वो इलेक्शन अब जो है ना छः नवंबर को होने जा रहे हैं। बार काउंसिल ने जो है ना हमारे पंजाब हरियाणा बार काउंसिल ने इसकी इलेक्शन की नोटिफिकेशन जो है ना वो इशू कर दिया है। छः नवंबर को इलेक्शन होगा जो कि पूरे पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और इंक्लूडिंग हाई कोर्ट में जो इलेक्शन है वो छः नवंबर को होने जा रहा है। और जो ये इलेक्शन है वो छः नवंबर से लेकर के और नेक्स्ट जो है ना दिसंबर 2021 तक का होगा, जो लगभग चौदह या पंद्रह महीने का टेन्योर होगा। और जो ये इलेक्शन होगा हर एक बार में जो है ना फिजिकल इलेक्शन होने जा रहा है। पहले हमने जो जो इलेक्ट्रॉनिक वे से जो है ना उसका वर्चुअल इलेक्शन का किया था, लेकिन वो किन्हीं कारणों से उसमें स्टे हो गया था। अब ये फिजिकल इलेक्शन होने जा रहा है क्योंकि जो तीन नवंबर को जो विधानसभा का जो हरियाणा का इलेक्शन भी हो रहा है, इसलिए फिर हमने भी जो है ना छः नवंबर के इलेक्शन जो है ये डिक्लेयर कर दिए हैं।
सर, जिस तरह से आपने बताया कि अब जो ड्यूरेशन है वो लगभग 14-15 महीने का रहेगा, जो आने वाले दिसंबर तक रहेगा। मैं इसमें पूछना चाहूँगा सर कि जो जो अप्रैल में चुनाव होते थे होंगे 2022 में अप्रैल में ही होंगे ये चुनाव?
दो हज़ार इक्कीस में ऐसा है, पहले जो अप्रैल टू अप्रैल चुनाव होता था, लेकिन हमारे पास जो है ना पूरे पंजाब और हरियाणा से बहुत से वकीलों की जो बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, उनकी हमारे पास डिमांड आई थी कि भाई जो अप्रैल के अंदर होता है हरियाणा के अंदर और पंजाब के अंदर वीट का जो है ना सीज़न होता है, गर्मी भी बहुत होती है।
2021 में। हम्म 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 हम्म
जैसे कि पहले पाँच छः साल पहले भी दिसंबर में इलेक्शन हुआ करते थे, उनकी रिक्वेस्ट भी आई थी।
हम्म
और अब क्योंकि कोरोना की वजह से अप्रैल में इलेक्शन नहीं हो पाया था, और अब हमने जो बार काउंसिल ने जो है ना अपने जो एक्ट है, जो हमारे रूल्स है उसमें अमेंडमेंट की है, और जो अमेंडमेंट जो करके हमने अप्रूवल के लिए हमने बार काउंसिल ऑफ इंडिया में भेजा हुआ है, ये subject to approval of the जो है ना bar council of India election हो रहे हैं।
जी जी जी
और अब जो हमने नेक्स्ट जो है इलेक्शन वो दिसंबर टू दिसंबर हुआ करेंगे।
दिसंबर टू दिसंबर हुआ करेंगे। और सर, क्योंकि आप मेंबर भी हैं इलेक्शन कमेटी के, तो क्या कुछ तैयारियां हैं?
जी
चुनाव बहुत बड़ा है, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर इलेक्शन होना है, क्या कुछ उसके बारे में बताना चाहेंगे?
जो ये लगभग जो है ना पूरे पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में जो जो बार डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन है, सब डिवीज़न बार एसोसिएशन है, इनकम टैक्स बार एसोसिएशन है, उन सभी के इलेक्शन हैं। लगभग ये लगाओ कि 168 जो बार एसोसिएशन है उनका इलेक्शन होने जा रहा है।
जी।
उन एक सौ अड़सठ बारों में जो है ना इलेक्शन होने जा रहा है, उनमें से सभी डिस्ट्रिक्ट्स आ गए पूरे हरियाणा पंजाब के, इंक्लूडिंग चंडीगढ़ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आ गई, हाई कोर्ट भी आ गई है, उन सभी का इलेक्शन है ये। और इसमें जो है ना हमने पूरे जो है ना डायरेक्शन इश्यू की है सभी जो नीचे जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं जो कंसर्न बार के, कि अभी इसको कोविड को ध्यान में रखते हुए विद सोशल डिस्टेंसिंग जो है ना इलेक्शन को करवाया जाए और उसके मद्देनज़र ही हम इसको इलेक्शन को कंडक्ट करवा रहे हैं।
सभी का इलेक्शन। हम्म। हम्म।
हमारी जो है लगभग 84 बार ऐसी हैं जिनके अंदर जो है ना जो मेंबर्स हैं, जो सदस्य हैं, जो वोटिंग राइट है जिनको, वो लगभग 250 से नीचे नीचे हैं।
हम्म।
वहाँ पर तो जो है ना सोशल डिस्टेंसिंग से ईजीली इलेक्शन हो जाएगा।
जी।
कुछ एक बार जो हैं, जो डिस्ट्रिक्ट बार हैं, जो बहुत बड़ी बार हैं, जैसे गुड़गांव है, फरीदाबाद है, लुधियाना है पंजाब में, और रोहतक है, करनाल भी बड़ी बार में है, हरियाणा में जो है ना हिसार है।
हम्म।
इन बारों के अंदर हमारे का जो है, इन बारों के अंदर जो है ना हमने जो आर ओ को ये जो है ना उनको एडवाइस किया है, उनको डायरेक्शन भी दी है कि सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए इलेक्शन को करवाया जाए। जहाँ पहले बूथ जो है ना दो या तीन होते थे, उनकी जगह हमने बूथ के लिए कहा कि कम से कम आठ या दस बूथ बनाए जाएं ताकि ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके इलेक्शन को करवाया जाए।
हम्म। जी।
और जो है ना टाइमिंग जो है ना पहले नौ से चार की होती थी, हमने ये भी रिक्वेस्ट किया है सभी आर ओज़ को कि टाइमिंग आप जो है ना कोशिश करें कि भाई सात से लेकर के और पाँच बजे तक हो जाए ताकि सोशल डिस्टेंसिंग से इलेक्शन कंडक्ट किया जा सके।
अ, सर, क्योंकि वैसे तो चुनाव से संबंधित हमने आपसे बात करनी थी, क्योंकि आप bar council of Punjab and Haryana के मेंबर भी हैं। अ, पिछले दिनों कुछ वकीलों ने ऐतराज़ किया था कि जो सुचारू रूप से काम नहीं चल पा रहा, हर चीज़ को खोल दिया गया, लेकिन कोरोना के चलते अभी भी कोर्ट्स को पूरी तरह से रिलैक्सेशन नहीं दिया गया। उसके लिए एज ए मेंबर आप एडवोकेट्स के इस नज़रिए को किस तरह से देखते हैं जिस, जिसमें वो चाहते हैं कि सुचारू रूप से कोर्ट चले, क्योंकि जाहिर तौर पर अब लंबा समय हो चुका है, जो क्लाइंट्स हैं उनसे मेल मिलाप नहीं हो पा रहा है वकीलों का, और कहीं ना कहीं फाइनेंशियल इशूज़ वकीलों को भी आ रहे हैं।
ऐसा है, इसके बारे में पहले भी हम जो है ना अपने चीफ जस्टिस से मिलने के लिए गए थे और मैंने अपना भी अपनी तरफ से अपना वक्तव्य दिया था। उस वक्तव्य में मैंने साफ साफ कहा था कि अभी जो है ना सभी जगह वर्किंग शुरू हो चुकी है। मिलिट्री में मिलिट्री जो ऑफिसर है वो अपना काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स अपना काम कर रहे हैं, इंजीनियर्स अपना काम कर रहे हैं, और जो मीडिया कर्मी है वो जा कर के अपना काम कर रहे हैं, सभी काम कर रहे हैं। जो मीडिया, जो हमारी जो जुडिशरी है उसको भी सामने आना जाना चाहिए। अब जो कोरोना जो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, लेकिन जो रह गया उसके साथ ही हमें जीना पड़ेगा। कोर्ट की फिजिकल हियरिंग शुरू कर देनी चाहिए और इससे मतलब हमारे चेयरमैन और जो हमारी एक जो डेलीगेट था, जो हमारी कमेटी थी, वो हमारे हाई कोर्ट की जो कमेटी है उससे मिली थी और उन्होंने हमारे को आश्वस्त किया था कि भाई जो है ना आने वाले समय में लगभग एक नवंबर के बाद में फिजिकल हियरिंग जो है ना कोर्टों में सभी में शुरू कर दी जाएगी। इवन के सेवेंटी फाइव परसेंट जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में जो वर्किंग है वो शुरू हो गई है। करनाल के अंदर भी जो है ना पहले दो दो कोर्ट काम करे, दो लोअर कोर्ट में दो जजेस काम कर रहे थे, दो जो है ना एडिशनल सेशन जज काम कर रहे थे, लेकिन अब उनकी भी वो एक एक बढ़ा दी गई है कोर्ट। अब करनाल में पाँच छः कोर्ट ऐसी हैं जो फिजिकल हियरिंग कर रही हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी रिक्वेस्ट भी है जुडिशरी से, हमारे चीफ जस्टिस साहब से भी रिक्वेस्ट है कि फिजिकल हियरिंग जल्द से जल्द शुरू की जाए। वकीलों को बहुत दिक्कतें आ रही हैं, बहुत ही वकीलों के साथ में हमारे साथ जो परिवार जुड़े हैं मुंशियों के, उनकी भी दिक्कतें आ रही हैं, टाइपिस्ट हैं और जो छोटी छोटी कैंटीन में काम करने वाले हैं उन सभी को बड़ी भारी दिक्कतें आ रही हैं और फिजिकल हियरिंग जो है ना जल्द से जल्द शुरू की जाए, ये मेरी रिक्वेस्ट है।
तो सर, अब जिस तरह से 6 नवंबर के चुनाव हैं, जो हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ के वकील हैं, क्या उनसे कुछ मैसेज देना चाहेंगे आप?
मेरा मैं सभी वकील साथियों से, सभी वकील भाइयों से, जो मेरे सीनियर्स हैं, जो मेरे साथी हैं, जो मेरे जूनियर्स भी हैं, मेरी उनसे सबसे रिक्वेस्ट है कि इसको इलेक्शन को बिल्कुल पीसफुली करे और विद सोशल डिस्टेंसिंग से इसको इलेक्शन को करे। और ये जो हमारा एक पारिवारिक जो इलेक्शन है इसको अपने परिवार समझ के ही इलेक्शन को अच्छे तरीके से करें। और ये जो इलेक्शन है, जैसे कि मैंने पहले बता दिया है, वो जो नेक्स्ट इलेक्शन होगा वो दिसंबर 2021 में होगा।
दिसंबर 2021 में होगा। धन्यवाद सर। तो ये थे member bar council Haryana and Punjab के जो राजकुमार चौहान जी हैं। लगातार वकीलों के हक की लड़ाई लड़ते आए हैं। वकीलों की जो भी आवाज़ है सही जगह तक पहुंचे, चाहे वो chief justice of Haryana and Punjab high court हो, चाहे कोई भी एसोसिएशन हो, वहाँ तक वो बात, वो आवाज़ पहुँच गए, उसके लिए हमेशा से अपनी आवाज़ को बुलंद रखते हैं। आप सभी लोगों से अपील, जो भी लोग इस खबर को देख रहे हैं इसे साथ के साथ शेयर ज़रूर करें। नवंबर छः को जो जितनी भी बार्स हैं उनके चुनाव होने जा रहे हैं, जो भी वकील भाई इस खबर को देख रहे हैं वो अपने अपने ग्रुप में इस खबर को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।